नमस्कर दोस्तू यशा यहा अकोस्टा नाम के इस लड़की की कहानी सुनकर आपको जीवन जीने का एक अलग नजरिया मिलने वाला है क्योंकि यशा यहा जब पेदा हुए थे तो उनके मुँव में जबड़ा ही नहीं था जानकरी के अनुसार अकोस्टा 31 अक्टूमर 1999 को अमेरिका के एरिजोना में पेदा हुए थे वो समय से दो महिने पहले पेदा हुए थे एसे में डॉक्टर्स ने कहा था कि उनके बचनिक की संभावना नहीं है लेकिन उन्होंने डॉक्टर्स की भाविश्रिवानी को गलत साबित कर दिया अकोस्टा की जॉर लाइन नहीं है इस बिमारी को अगन्याथ्या कहा जाता है ये बिमारी बहुती दुरलब होती है इसमें एक या दोनों ही जबड़े नहीं होते है यहां तक की उनके निचले जबड़े और सासन पत नहीं है इसलिए वो सांस लेने या खाने में सक्षम नहीं है वो अपने गले में एक स्वास नलिका के माध्यम से सांस लेते है और पेट में एक ट्यूब लगी है जिसके माध्यम से वो खाते है यह सब कुछ इतना आसान नहीं है क्योंकि सास लेने के लिए इनके ट्यूब को दिन में कम से कम तीन बार साफ करना पड़ता है और हर हफ़ते बदलना पड़ता है रिपोर्ट के मताबिक बीते 20 सालों में यशायहा की कई सरजरी हुई है इसको लेकर वो जादतर अस्पताल में ही रहे है और जिन्दगी से जंग लड़ते आ रहे है हाला कि अकोस्टा के पास क्रतिम जबड़े लगवाने का भी आप्शन था पर उन्होंने इसके लिए मना कर दिया क्योंकि उनका मानना है कि वो जैसे दिखते हैं वो इसमें खुश है आपको बता दे कि आज अकोस्टा एक रेपर है और वो गाने लिखते है और अपने जजबातों को लोगों तक पहुचाते है तो दोस्तों आपको इस रक्ष की कहानी कैसी लगी हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताए साथ ही वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले ताकि देश और दुनिया की तमाम अनुखी खबरे हम आपके लिए लाते रहे